हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। बच्चों 2023 Cbse board examination में सोशल साइंस से map based questions total 5 marks के पूछे जाएंगे। अब इस 5 मार्क्स में से 3 मार्क्स का जो क्वेश्चन रहेगा वो ज्योग्राफी से रहेगा और 2 मार्क्स का जो क्वेश्चन रहेगा वो हिस्ट्री से रहेगा। तो आज के इस वीडियो में हिस्ट्री से जो आपके 2 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो उन क्वेश्चंस को मैं आप लोग को यहाँ पे करवा दे रहा हूँ। बाकी जो भी ज्योग्राफी से मैप बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे तो वो मैं आप लोग को आगे के भी वीडियोज़ में करवा दूंगा। हिस्ट्री में टोटल 9 क्वेश्चन है और इन 9 में से 2 क्वेश्चन आपका 100% गारंटीड है कि वो रहेगा ही रहेगा। तो आपका यहाँ पे 2 मार्क्स समझ लो सिक्योर है अगर आपने ये 9 क्वेश्चंस कर लिया तो। तो चलिए एक एक करके हम सभी क्वेश्चंस और उसके आंसर्स को देखते हैं और ग्राफ में प्लॉट करने के लिए सीखते हैं। सो क्वेश्चन दिया गया है, the place where session of Indian National Congress held in September 1920। अब जो क्वेश्चन हमने इंग्लिश में लिखा है उसको हिंदी में भी लिख दिया है ताकि जो भी बच्चे हिंदी मीडियम वाले होंगे तो उनको भी हेल्प मिल सके। यानी कि वह स्थान जहां पर सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कि नेशनल कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था यानी सेशन हुआ था। अब देखो इसका जो आंसर होगा पहले आप लोग को याद रखना होगा कि कोलकाता होगा, कि 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था वो कोलकाता में हुआ था। अब देखो नेक्स्ट आगे जो क्वेश्चन मिलेगा आपको यहाँ पे 3 ईयर देखने को मिलेंगे और जो यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है वो हर जगह देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ईयर याद रखना है। बाकी इंडियन नेशनल कांग्रेस ये हर जगह तो आएगा ही आएगा। ये वाला ईयर याद रखे 1920, 1920 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन कहाँ हुआ था, कोलकाता में। अब कोलकाता कहाँ है बच्चों, ग्राफ में हमें प्लॉट करना है, तो ग्राफ में प्लॉट करने के लिए भी आपको सीखना है। तो हम यहाँ पे तो ये देख लिए कि जो कोलकाता है इस वाले जगह पे है, ठीक है। तो जब ही हम ग्राफ को प्लॉट करेंगे तो इस तरह से यहाँ पे डॉटेड डॉटेड कर देंगे, एक एरो इस तरह से निकाल देंगे, एरो की तरह हम कर देंगे और जितना भी आपका क्वेश्चन नंबर होगा क्वेश्चन नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है और जो भी आपके आंसर्स होंगे वो आपको इस तरह से लिख देना है। तो ये ग्राफ को प्लॉट करने का सही तरीका है, ठीक है। आंसर्स भी आपको यहाँ पे लिखना है और इस तरह से आपको प्लॉट करके भी दिखाना है। सो ये हो गया question number 1। Question number 2 का बात करें तो दिया गया है कि the place where session of Indian National Congress, देखो फिर से आ गया ना इंडियन नेशनल कांग्रेस, लेकिन इस बार 1920 है, दिसंबर 1920। इस बार देखो पहले क्या था, सितंबर 1920 था, अब इस बार क्या किया गया है कि दिसंबर 1920 है। तो यही है कि जो भी ईयर होंगे जो मंथ होंगे वो याद रखना है कि अब दिसंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था। तो वो हो गया आंसर नागपुर, ठीक है। 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन नागपुर में हुआ था। और यहाँ पे देखा जाए तो नागपुर कहाँ है, तो इस मैप में देखो नागपुर जो है यहाँ पर है। तो इस तरह से सेकेंड नंबर का आंसर हमने लिखे तो हमने यहाँ पे सेकेंड लिख दिया और इस तरह से यहाँ पे नागपुर को दिखा दिया है, ठीक है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, जो कि है क्वेश्चन नंबर थ्री। तो इस क्वेश्चन में दिया गया है कि the place where session of Indian National Congress held in 1927। अब देखो फिर से अब ईयर चेंज हो गया। इससे पहले जो ईयर था 1920 था, एक था सितंबर 1920, दूसरा था दिसंबर 1920, लेकिन यहाँ पे है 1927। तो 1927 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो सेशन था, अधिवेशन था, वो कहाँ पर हुआ था? तो मद्रास में। अब यहाँ पे जो थ्री नंबर हमें दिखाना है मद्रास, तो हम यहाँ पे दिखाएंगे। मद्रास कहाँ पे है देख लो, यहाँ पे, यहीं पे है। ओके, तो यहाँ पे इस तरह से डॉटेड जैसा करके एरो निकाल देंगे, थ्री नंबर लिख देंगे, मद्रास कर देंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि a place in Bihar where peasants struggle against the indigo plantation system. Indigo plantation system की व्यवस्था के खिलाफ एक संघर्ष किया था, तो वो बिहार के कौन से स्थान में किया था? तो बिहार का कौन से स्थान में किया था? चंपारण। तो हमें बिहार को प्लॉट करके दिखाना होगा, बिहार में चंपारण कहाँ पे है, तो हमने यहाँ पे प्लॉट करके दिखा दिया है कि यहाँ पे होगा। ठीक है, ये फोर नंबर का आंसर हो गया। चलो ये हो गया। अब नेक्स्ट आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। सो फाइव नंबर में दिया गया है कि a place in Gujarat where peasant satyagraha हुआ ऑर्गेनाइज्ड। मतलब गुजरात का वह जगह है जहां पर किसान सत्याग्रह का आयोजन किया गया था। ठीक है, पीजेंट सत्याग्रह का ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पे हुआ था गुजरात में? That is Kheda. ठीक है, खेदा कहाँ है? गुजरात में। अब आपको यहाँ पे खेदा दिखाना पड़ेगा, तो हमें पता है गुजरात कहाँ पे है। ठीक है, यहाँ पे ये गुजरात यहाँ पे है। ठीक है, तो यहीं पे अब हमें जो है खेदा इस तरह से दिखा देंगे। तो ये हो गया फाइव नंबर का आंसर। चलो नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया गया है कि a place in Gujarat where satyagraha movement for cotton mill workers held. Gujarat में एक जगह जहां कप, कपास मिल श्रमिकों के लिए सत्याग्रह आंदोलन आयोजित किया गया था। Satyagraha movement for cotton mill workers, cotton mill workers satyagraha movement Gujarat में कहाँ हुआ था? तो फिर से देखो गुजरात का नाम आया, तो गुजरात में ही हुआ था। कॉटन मिल वर्कर्स के खिलाफ मिलके जो सत्याग्रह आंदोलन किए थे वो अहमदाबाद में हुआ था। सो हमने यहाँ पे अहमदाबाद को जो प्लॉट है कर दिया है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर सेवन आगे दिया गया है कि a place in Punjab where Jallianwala Bagh incident took place. Punjab में एक जगह जहां पर जालियांवाला बाग की घटना हुई थी। पंजाब के किस जगह पे जालियांवाला बाग की घटना हुई थी? तो अमृतसर में। तो आंसर हम यहाँ पे लिख दिए अमृतसर। तो यहाँ पे अब हमें अमृतसर जो है वो दिखाना होगा प्लॉट करके। तो देखो यहाँ पे जो है अमृतसर हमने इस तरह से दिखा दिया और नंबर सेवन भी डाल दिया है। ठीक है, चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट को। सो एट नंबर दिया गया है कि a place in Gujarat associated with the beginning of the civil disobedience movement. Civil disobedience movement को हम हिंदी में कहते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो गुजरात में एक जगह जहां पे सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी कि सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत के साथ जुड़ा हुआ है।
तो आंसर कौन सा होगा? डांडी। ठीक है, गुजरात में वह जगह कौन सा है? डांडी, जहाँ पर सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत के साथ से ही वो जुड़ा हुआ है। अब डांडी को हमें दिखाना है तो यहाँ पे डांडी है। ठीक है, देखो ये गुजरात में से रिलेटेड ना तीन चार क्वेश्चन तो गुजरात से ही रिलेटेड है, तो गुजरात वाला अच्छे से याद रख के जाएँ। नेक्स्ट आगे क्वेश्चन नंबर नाइन है जो कि लास्ट क्वेश्चन है कि a place associated with calling off the non cooperation movement. Non cooperation movement को हम लोग कहते हैं असहयोग आंदोलन। ठीक है, सहयोग आंदोलन नहीं, असहयोग आंदोलन को बंद करने से जुड़ा एक स्थान, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को बंद करने के लिए कोई एक जगह था, तो वो जगह एक स्थान था, वो कौन सा स्थान पे बंद किया गया था? तो चौरी चौरा में। ठीक है, सो राइट आंसर इसका चौरी चौरा हो गया। सो इसमें अब हमें दिखाना पड़ेगा चौरी चौरा कहाँ पर है, तो देख लो यहाँ पे ये हो गया चौरी चौरा। ओके, सो यहाँ पे हमने सारे क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिए हैं और ये हंड्रेड परसेंट का कंफर्म्ड है कि टू मार्क्स का क्वेश्चन आपका यहीं से पूछा जाएगा। तो इन क्वेश्चंस को अच्छे से आप प्लॉट करने के लिए सीख जाओ। नेक्स्ट वीडियो में सोशल साइंस से जो हमारी ज्योग्राफी से जो मैप के क्वेश्चन आएंगे वो भी मैं करवा दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.